Jharkhand विधानसभा चुनाव के लिए BJP ने अपना संकल्प पत्र जारी कर दिया है। मुख्यमंत्री रघुवर दास, केंद्रीय मंत्री रविशंकर प्रसाद और साथ ही प्रदेश चुनाव प्रभारी ओम प्रकाश माथुर समेत कई नेताओं ने संकल्प जारी किया। BJP ने अपने संकल्प पत्र में आदिवासियों के लिए कई बड़े वादे किए हैं। BJP ने वादा किया कि 2022 तक हम आदिवासियों के 70 नए मॉडल स्कूल की स्थापना करेंगे। इसके साथ ही आदिवासियों के लिए व्यावसायिक और तकनीकी शिक्षा का एक केंद्र बनाएंगे। इसके साथ ही आदिम जनजातियों के लिए सामाजिक सुरक्षा योजना चलाई जाएगी। इस दौरान BJP प्रदेश अध्यक्ष लक्ष्मण गिलुआ ने कहा है कि हमारा लक्ष्य अब की बार यहां पर 65+ का है। तो संकल्प पत्र के माध्यम से हम सबने आने वाले सालों में जनता के बीच इस संकल्प को दोहरा रहे हैं कि राज्य को समग्र दृष्टि के साथ और आगे बढ़ाएंगे। तो ये तमाम वादे Jharkhand चुनाव के लिए जो आज BJP ने अपना घोषणा पत्र जारी किया है उसमें किए हैं, जहां पर संकल्प पत्र में कहा गया है कि आदित्यपुर में एक मेट्रो रेल कोच फैक्ट्री बनाई जाएगी, 2 स्टील प्लांट चतरा में और चाईबासा में बनेंगे। कई निवेशक राज्य में आ रहे हैं और इस क्षेत्र में भी सरकार ने अच्छी प्रगति की है। तो संकल्प पत्र में पर्यटन क्षेत्र को बढ़ावा और देने का जोर दिया गया है। साथ ही चूंकि पर्यटन की अपार संभावनाएं हैं, इसलिए पर्यटन पर भी जोर इस संकल्प पत्र में दिया गया है। तो अब की बार 65 पार का नारा दिया गया है और इसके लिए BJP के कार्यकर्ता और समर्थक पूरे मनोयोग से काम कर रहे हैं।
लक्ष्मण गिलुआ जी, क्या दावा कीजिएगा इस घोषणा पत्र में? 2014 के बाद दूसरा संकल्प पत्र आपका।
देखिए, भारतीय जनता पार्टी ने 2014 में भी घोषणा पत्र जारी किया इस प्रदेश के हित की रक्षा के लिए, इस प्रदेश के विकास के लिए और इस प्रदेश के सुरक्षा के लिए। मैं आपके माध्यम से राज्य की जनता को बताना चाहता हूं, हमने 2014 में जिस घोषणा पत्र जनता के सामने प्रस्तुत किया है, लगभग लगभग सभी पर काम शुरू हो गया है। मुझे लगता है अधिकाधिक कामों पर हमने पूर्ण किया है। आज चूंकि आसन विधानसभा का चुनाव है Jharkhand प्रदेश में, ऐसा चुनाव आयोग ने जो हम लोग को जो उन्होंने व्यवस्था दिया है कि 5 चरणों में चुनाव संपन्न होना है। मैं स्पष्ट कर सकता हूं, भारतीय जनता पार्टी ने राज्य के सर्वांगीण विकास के लिए स्थिर सरकार की आवश्यकता बताया है और देश के राज्य के जनता से मैं प्रार्थना भी कर रहा हूं, आशीर्वाद भी ले रहा हूं कि अब की बार भारतीय जनता पार्टी का जो नारा है 65+, तो निश्चित रूप से जो रिपोर्टें आ रही है और भारतीय जनता पार्टी के एक एक कार्यकर्ता जिससे विश्वास के साथ काम कर रहा है पार्टी के लिए, प्रत्येक विधानसभा में प्रत्याशियों को जिताने के लिए, मुझे विश्वास है भारतीय जनता पार्टी का जो लक्ष्य और नारा है 65+, भारतीय जनता पार्टी को अब की बार सीट मिलेगी और भारतीय जनता पार्टी अकेले अपने दम पर राज्य में सरकार बनाएगी। सेवा करने का अवसर राज्य की जनता प्रदान करेगी।
गिलुआ जी, एक सवाल का जवाब आपसे और चाहूंगा। Jharkhand में संथाल परगना और कोल्हान, ये दोनों क्षेत्रों पर आपने इस बार पूरे 5 साल मेहनत की है। क्या उम्मीद लगता है JVM से आपको कड़ी चुनौती, CONGRESS से कड़ी चुनौती मिलती रही है?
देखिए, जहां तक कोल्हान और संथाल परगना की बात है, वहां पर महागठबंधन में अपना ही ढंग से नहीं चल रहा है, समझौता ठीक ठाक से नहीं, अपने में ही लड़ाई है। इसका लाभ भारतीय जनता पार्टी को कोल्हान में मिलने वाला है और संथाल परगना में मिलने वाला है। कोल्हान में ऐसे 14 विधानसभा की सीटें हैं। हमारा टारगेट है 14 के 14 विधानसभा सीट भारतीय जनता पार्टी की झोली में जाना है। दूसरा, संथाल परगना में 2014 का जो परिणाम आया था उसका भी विपरीत होगा। 18 विधानसभा की सीटें हैं। मेरा टारगेट है कि 18 के 18 विधानसभा सीट संथाल परगना में भारतीय जनता पार्टी जीतेगी। इसी योजना के साथ हमारे कार्यकर्ता, हमारे समर्थक काम कर रहे हैं।
चलिए, एक सवाल आपसे व्यक्तिगत जुड़ा हुआ। लोकसभा में आप एक प्रत्याशी रहे और करारी शिकस्त आपको देखनी पड़ी, फिर आप विधानसभा के लिए चुनाव लड़ रहे हैं, आपको अपनी व्यक्तिगत जीत के प्रति आप कितना आश्वस्त हैं?
देखिए, लोकसभा का जो चुनाव है, जो प्रत्याशी महागठबंधन का था, वो लोगों को छला है, लोगों को गुमराह किया है। मैं एक बात मैं स्पष्ट करता हूं, क्योंकि हमारा आदिवासी बहुल क्षेत्र है, उन्होंने घर घर में और घूम घूम करके यह कहा है कि मैं सांसद बनूंगा तो आपको 6000 रुपया और सालाना 72,000 रुपया देंगे। अभी जब पूछता है तो दूर दूर भाग जा रहे हैं। यानी हम कह सकते हैं कि उस समय के जो प्रत्याशी है महागठबंधन के, उन्होंने सिंहभूम लोकसभा क्षेत्र के जनता को छला, अभी खोज रहा है उसको कि आपने जिसको कहा था हमारे बीच में वो कहाँ गया। इसलिए अभी कोल्हान और खास करके चक्रधरपुर सिंहभूम जिला की जनता समझ चुकी है कि जो भी क्षेत्र का विकास होगा तो भारतीय जनता पार्टी के हाथों ही हो सकता है। इसीलिए सिंहभूम जिला के पांचों विधानसभा क्षेत्र से इस बार भारतीय जनता पार्टी के प्रत्याशी चुनाव जीतेगा, ऐसा जनता का
लक्ष्मण गिलुआ जी के सिर पर भी जीत का सेहरा बंधेगा।
निश्चित रूप से जिस तरह से अपार जन समर्थन मिल रहा है चक्रधरपुर विधानसभा में, यानी सिंहभूम जिला के सभी विधानसभा में, इसलिए मैं तो कह सकता हूं कि लक्ष्मण गिलुआ के साथ हम कोल्हान के 14 के 14 सीट पर भारतीय जनता पार्टी प्रत्याशी विजय प्राप्त करेगा, ऐसा जनता का आशीर्वाद मिल रहा है।
चलिए, आप प्रदेश अध्यक्ष के साथ प्रत्याशी भी हैं, हमारी भी शुभकामनाएं गिलुआ जी, बहुत बहुत।